तो दोस्तों आज है संडे और एक बार मैं फिर से आप लोगों के सामने हाजिर हूं आप लोगों के कमेंट्स के जवाब देने के लिए इस संडे कमेंट बॉक्स में। तो आइए वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। आप देख रहे हैं a1 technology, आइए कुछ नया जानते हैं। दोस्तों जो पहला कमेंट है वो आया है प्रथमेश कराले की तरफ से और इन्होंने पूछा है कि सर मेरा एक फैक्ट चैनल है, तो क्या सर मैं अपने वीडियोस के लिए गूगल इमेजेस का इस्तेमाल कर सकता हूं, और अगर कर सकता हूं तो प्लीज़ मुझे विस्तार में संडे कमेंट बॉक्स में समझाइए। तो दोस्त प्रथमेश कराले जी, मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप अपने किसी भी वीडियो में गूगल की फ़ोटोज़ का इस्तेमाल यूं ही नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसमें जितनी भी फ़ोटोज़ रहती हैं वो किसी ना किसी द्वारा वहां पर पोस्ट की रहती हैं, और अगर उन फ़ोटोज़ का आप अपने वीडियोज़ में कहीं पर यूज़ करते हैं कॉमर्शियली तो उस पर आपको कॉपीराइट जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए मैं आपको एक लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ इस वीडियो के आई बटन में, आप वहां पर जा करके उस वीडियो को देख सकते हैं। वहां पर मैंने पाँच छह वेबसाइट्स के विषय में बताया है जिसमें से आपको कॉपीराइट फ्री इमेजेस मिल जाएंगी। पिक्सल्स और पिक्साबे के अलावा भी बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जहां से आप अपने वीडियोस के लिए, अपने चैनल के लिए कॉपीराइट फ्री इमेजेस ले सकते हैं। ठीक है प्रथमेश जी, तो वहां से जाकर के आप उसको चेकआउट कर लीजिए। चलिए अब बढ़ते हैं अपने दूसरे कमेंट की ओर। तो दोस्तों जो दूसरा कमेंट पूछा है वो पूछा है बुक ट्यूबर इमरान जी ने, जैसा कि हमेशा वो पूछते हैं। तो उन्होंने पूछा है कि सर क्या हम अपने इंस्टाग्राम से किसी भी पोस्ट को उठा करके और वो अपनी वॉइस ओवर दे करके, मतलब कि उसकी वॉइस को म्यूट करके ऊपर से अपनी वॉइस ओवर दे करके अपने चैनल पर अपलोड कर सकते हैं, तो क्या इससे कोई कॉपीराइट या किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम होगी? तो इमरान सर, मैं आपसे सबसे पहले तो ये पूछना चाहता हूं कि आप किस टाइप की पोस्ट्स की बात कर रहे हैं। अगर आप शॉर्ट वीडियोस में कोई वीडियो उठा करके इंस्टाग्राम से वहां पर लगाने की सोच रहे हैं, करने की सोच रहे हैं, तो शॉर्ट वीडियोस के अंदर अगर आप किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं, वहां से वीडियो या पोस्ट उठा करके डालते हैं, तो आपको अपने वीडियोज़ पर किसी प्रकार का कॉपीराइट क्लेम या कोई दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। तो आप इस तरीके से ना करें तो वो ज़्यादा बेहतर है। लेकिन अगर आप अपनी लॉन्ग वीडियोज़ में कहीं से भी कोई क्लिप उठा करके लगाना चाह रहे हैं, कोई भी फोटो उठा करके लगाना चाह रहे हैं, उसकी वॉइस को म्यूट करके अपना वॉइस ओवर देना चाहते हैं, तो वो आप कर सकते हैं। उस पर आपको कोई दिक्कत, कोई समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। अगर आप फेसबुक से, स्नैपचैट से, शेयर चैट से या कहीं से भी कोई भी वीडियो आप डाउनलोड करके अपनी जो लॉन्ग वीडियो आपने बनाई है उसमें कहीं बीच बीच में क्लिप की तरह, एज अ क्लिप की तरह अगर आप उसको यूज़ करना चाह रहे हैं, उसकी वॉइस को कम करके म्यूट करके, तो उसको आप कर सकते हैं, उससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन की ओर, थर्ड कमेंट की ओर। तो देखते हैं थर्ड कमेंट किसने किया है भाई। तो थर्ड कमेंट किया है फैक्ट देखो इंडिया जी ने, और उन्होंने पूछा है कि सर क्या चैनल का लिंक ज़्यादा बार सेंड करने से यूट्यूब की रीच में कोई फ़र्क पड़ता है और वीडियो को शेयर करना चाहिए या नहीं, प्लीज़ पिक माय क्वेश्चन. तो फैक्ट देखो इंडिया जी, मैं आपको बताना चाहता हूं कि जैसा कि आप लोग क्या करते हैं कि बहुत सारे लोग ये करते हैं कि कमेंट सेक्शन में दूसरे के वीडियोस के कमेंट सेक्शन में जा करके वहां पर अपने वीडियो का या अपने चैनल का लिंक डाल देते हैं। तो ये पूरी तरीके से गलत चीज़ होती है। इसको यूट्यूब एक स्पैम मानता है और उनके तक वो कमेंट नहीं पहुंच पाता है और इस टाइप के जो कमेंट्स होते हैं वो हमेशा हेल्ड फॉर रिव्यू में रह जाते हैं और पब्लिक में शो नहीं हो पाते हैं, तो लोग आपके चैनल पर पहुंच नहीं पाते, पहली बात। दूसरी बात कि ये स्पैम होता है, ये मिसलीडिंग होता है। किसी भी तरीके का लिंक आप अपने वीडियो का या अपने चैनल का किसी के भी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर के वहां पर आप कमेंट ना करें, ठीक। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात अब मैं आपको बताता हूं कि आपको वीडियोस को शेयर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। जी हाँ, आपको वीडियोस को भरपूर शेयर करना चाहिए, खूब शेयर करना चाहिए, लेकिन ऐसी ही जगह पर शेयर करना चाहिए जहां पर आपके मतलब की जनता बैठी हो। जो लोग फैक्ट पर मतलब कि इंटरेस्ट रखते हैं, जिनको फैक्ट से मतलब है, फैक्ट वो सुनना पसंद करते हैं, फैक्ट के विषय में बात करना पसंद करते हैं, तो ऐसे लोगों के पास अगर आप अपनी वीडियो को शेयर करेंगे, ऐसे लोगों को अगर आप अपनी वीडियो का लिंक भेजेंगे तो वो लोग आपकी वीडियो को देखेंगे, फुल वॉच करेंगे। इससे आपका सीटीआर भी डाउन नहीं होगा और आपका ऑडियंस रिटेंशन भी डाउन नहीं होगा, ना ही गिरेगा। लेकिन अगर आप ऐसी जगह पर अपनी वीडियोस को शेयर करते हैं, जैसे मान लीजिए किसी का कॉमेडी का चैनल है या फिर कुकिंग का चैनल है या फिर सिलाई कढ़ाई का चैनल है, वहां पर आपने अपनी वीडियो को शेयर कर दिया फैक्ट वाली वीडियो को, तो उनको पसंद नहीं आने वाली, किसी भी कीमत पर उनको पसंद है, उनको बोर लगेगा कि क्या बता रहा है यार, क्या आप सुने इसको। तो क्या करेंगे, एक सेकंड दो सेकंड आपकी वीडियो को खोलेंगे तो जरूर, आपने लिंक भेजा तो उसको खोलेंगे जरूर, लेकिन उसके बाद वो देखेंगे नहीं पूरा, तो उससे आपका ऑडियंस अटेंशन खराब हो जाएगा और आपका सीटीआर भी डाउन हो जाएगा। तो वीडियोस को अगर आप शेयर करना चाहते हैं तो सही जगह पर करें, अन्यथा ना करें। यूट्यूब आपकी वीडियो को खुद ही शेयर करता है, उस पर खुद ही बहुत ज्यादा इंप्रेशंस और रीच भेजता है। अब बात करते हैं अपने last but not the least चौथे कमेंट की, और ये पूछा है मल्टी टैलेंटेड पीयूष जी ने। इन्होंने पूछा है कि सर डेड चैनल कैसे पता करें, अगर डेड हो गया है तो कैसे ठीक करें, वीडियो शेयर करें या नहीं। तो मल्टी टैलेंटेड पीयूष जी, सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद कहना चाहता हूं इस अच्छे खासे कमेंट के लिए, क्योंकि बहुत लोगों की ये कंफ्यूजन रहता है लोगों के अंदर कि मेरा चैनल डेड हो गया, मेरा चैनल डेड हो गया। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि यूट्यूब के एल्गोरिथम में या फिर यूट्यूब की गाइडलाइंस में कहीं पर भी ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है कि कोई डेड चैनल नाम की कोई चीज़ होती है। बस डेड चैनल क्या होता है, ये हम लोग अपनी रनिंग लैंग्वेज में या फिर जनरल भाषा में हम लोग बोल देते हैं कि भाई व्यूज़ नहीं आ रहे हैं तो हमारा चैनल डेड हो गया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। मैं आपको बताता हूँ पीयूष जी कि डेड चैनल हालांकि कहा किसको जाता है। डेड चैनल का मतलब ये होता है कि जैसे आपके वीडियोस पर इंप्रेशंस नहीं जा रहे हैं और व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, सब्सक्राइबर्स तो आपके बहुत ज़्यादा हैं लेकिन व्यूज़ एकदम घट से गए हैं, मिलियंस में सब्सक्राइबर हैं लेकिन व्यूज़ आपके वही दस बीस तीस चालीस पचास ऐसे चल रहे हैं, तो इसका मतलब हो जाता है कि आपके चैनल पर डेड हो, आपका चैनल डेड हो गया है एक तरीके से और उस पर व्यूज़ वगैरह नहीं आ रहे हैं। अब बात आती है कि इसको ठीक कैसे किया जा सकता है। तो आप किसी भी चैनल को किसी भी वक्त ठीक कर सकते हैं, उसमें कोई बंदिश नहीं है कि आपको चैनल अब ठीक नहीं हो पाएगा या अभी तक आप चैनल को ठीक कर सकते हैं इसके बाद आप नहीं कर पाएंगे, तो ऐसी कोई भी उसमें पाबंदी नहीं है। आप अपने चैनल को कभी भी ठीक कर सकते हैं। यूट्यूब पूरा टाइम देता है आप लोगों को वीडियोस अपलोड करने के लिए, वीडियो शेयर करने के लिए और अपने चैनल को सही करने के लिए, दुरुस्त करने के लिए। अब मैं आपको बता दूं कि अगर मान लीजिए कि आपको लगता है कि आपका चैनल डेड हो गया तो उसको ठीक कैसे किया जाता है। उसको ठीक करने का सीधा सीधा एक ही फंडा होता है कि आप वीडियोज अपलोड करें, जो रनिंग टॉपिक्स चल रहे हैं, जो ट्रेंडिंग में चल रहे हैं, जिसको लोग सर्च कर रहे हैं, ऐसे टॉपिक्स को आप वहां पर अपलोड करें। अच्छा खासा थंबनेल लगाएं, एचडी क्वालिटी का थंबनेल लगाएं, जेपीजी में थंबनेल ना लगाएं, लो क्वालिटी का, डिम क्वालिटी का थंबनेल आप कभी भी ना यूज़ करें। हमेशा एचडी क्वालिटी का चटक कलर्स के साथ वाला थंबनेल को आप वहां पर अपने लगाएं। टाइटल लिखें बहुत ही अच्छे तरीके से, थोड़ा सा सर्च कर लें, उसके बाद आप डिस्क्रिप्शन लिखें। डिस्क्रिप्शन बहुत बड़ा रोल प्ले करता है किसी भी वीडियो को रैंक कराने के लिए। अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने चैनल का नाम जरूर लिखें और इस तरीके से अगर आप करते रहेंगे 10-15 दिन 20 दिन तो आपका चैनल फिर से अलाइव हो जाएगा, जी उठेगा, उसके अंदर जान आ जाएगी। और अगर इसके विषय में आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो मैंने वीडियो बना करके रखी है, आप उसको जाइए वॉच करिए, देखिए, समझिए किस तरीके से मैंने बताया है कि डेड चैनल को कैसे ठीक किया जा सकता है। कुछ पॉइंट्स दिए हैं उसमें, कुछ टिप्स बताई हैं, उसको देखिए, आपका पूरा दिमाग खुल जाएगा, सारा कंफ्यूजन आपका दूर हो जाएगा और आपकी सारी समस्या का समाधान आपको उस वीडियो के अंदर मिल जाएगा। मैं आपको एंड स्क्रीन में वो वीडियो प्रोवाइड कर दूं। दोस्तों मैं वीडियो को यहीं पर एंड करना चाहता हूं। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूं वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। ये संडे कमेंट बॉक्स आप लोगों को पसंद आ रहा होगा। अगर आप भी संडे कमेंट बॉक्स में हिस्सा लेना चाहते हैं, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, आप भी चाहते हैं कि आपके चैनल का नाम यहां पर लिया जाए, एक शाउट आउट दिया जाए और दूसरी चीज की आपके सवालों के जवाब विस्तार से दिए जाएं, तो आपको बहुत ज्यादा कुछ मेहनत करने की जरूरत नहीं है। आपको सिंपली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करके उसको ऑल पर क्लिक करना है और नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर के हैश टैग आस्क एटी लिख करके अपने कमेंट्स को वहां पर ड्रॉप करना है। हो सकता है कि नेक्स्ट संडे को या फिर अपकमिंग संडेज को आपके भी चैनल को पिक कर लिया जाए और बहुत ही अच्छे तरीके से आपको आपके सवालों का जवाब दे दिया जाए और आपके चैनल को शाउट आउट भी दे दिया जाए। तो दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, thank you.